Hello guys, I am PEETAM SIR. You are most welcome in my class. देखिए, आज हम आपको बता रहे हैं Future Indefinite Tense. देखिए, Future Indefinite Tense क्या होता है? The simple future denotes an action that about to take place in the future. यानी इस काल में जो कार्य है वो भविष्य काल में पूरा होता है। पहचान देखिए, इन टेंस के वाक्यों के अंत में गा गी गे आते हैं, यानी कार्य भविष्य काल में होगा और वाक्यों के अंत में गा गी गे आदि ये अक्षर आते हैं। तो अफर्मेटिव सेंटेंस में देखिए क्या करते हैं, इसका जो स्ट्रक्चर है, सबसे पहले हमें लगाना है सब्जेक्ट, उसके बाद विल और शैल में से एक लगाना है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर आएगा हमारा ऑब्जेक्ट। हमारे जो फर्स्ट पर्सन के प्रोनाउन हैं आई और वी, उनके साथ हम शैल लगाएंगे। सेकंड और थर्ड पर्सन के प्रोनाउन हैं he, she, it, you, they, इनके साथ हम विल का प्रयोग करेंगे। तो एग्जाम्पल देखिए इनका, वह कल दिल्ली जाएगा। अब इसमें सब्जेक्ट है वह, तो ही हो जाएगा। अब गा आ रहा है पीछे देखिए, तो क्या ही के साथ क्या आएगा, विल, तो he will go to Delhi tomorrow, तो he will go to Delhi tomorrow. मैं यह काम करूंगा, तो I shall do this work. हम क्रिकेट खेलेंगे, We shall play cricket. We हमारा ये फर्स्ट पर्सन है तो इसलिए इसके साथ शैल का प्रयोग करेंगे। वह अपना पाठ याद करेगी, तो She will learn her lesson. Note में देखिए, यदि वाक्य के वाक्य में कोई दृढ़ संकल्प होता है, धमकी या वचन दिया जाता है, तो हम जो क्या है फर्स्ट पर्सन के साथ विल का प्रयोग करेंगे, सेकंड और थर्ड पर्सन के साथ शैल का प्रयोग करेंगे। जैसे मैं कल उसे अवश्य पढ़ाऊंगा, तो ये हमारा क्या है, दृढ़ निश्चय है, तो I will teach him tomorrow. Next देखो, वह कल उसे मारेगा, ये धमकी दे रहा है, He shall kill him tomorrow. तुम्हें इनाम मिलेगा, ये वचन दिया जा रहा है, तो you will get the prize. Next हमारा देखिए जो फिक्स्ड प्रोग्राम प्रोग्राम होते हैं, जो कि जिनका होना एक पहले से कार्यक्रम सुनिश्चित किया गया है कि ये इस तिथि पर, इस डेट पर या इस समय पर ये प्रोग्राम होंगे, तो उनके लिए हम क्या करते हैं, वो जिनका जो टेंस है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में बनाए जाते हैं। जैसे स्कूल जुलाई में खुलेगा, तो ये फिक्स है पहले से कि स्कूल जुलाई में खुलेगा, तो School opens in July. प्रधानमंत्री अगले सप्ताह न्यूयॉर्क जाएंगे, तो Prime Minister will leaves for New York next Monday. क्योंकि ये उनका प्रोग्राम फिक्स हो चुका पहले से, इसलिए ये जो भी टेंस फ्यूचर में है देखने में, लेकिन ये सभी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में बनाए जाएंगे।
अब हमारा नेगेटिव का स्ट्रक्चर क्या होता है, देखिए नेगेटिव में जो हमारी हेल्पिंग वर्ब हैं विल शैल, उनके बाद नॉट का प्रयोग करेंगे। तो देखिए पहले सब्जेक्ट लगाना है, विल और शैल में से एक को देख लगाना है, आई फर्स्ट पर्सन के साथ शैल और सेकंड थर्ड पर्सन के साथ विल का प्रयोग करेंगे। उसके बाद नेगेटिव वर्ड आएगा नॉट, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर हमारा ऑब्जेक्ट आएगा। जैसे वह आज स्कूल नहीं जाएगा तो he will not go to school today. वे आम नहीं खाएंगे, they will not eat mangoes. Radha मधुर गीत नहीं गाएगी तो Radha will not sing sweet song. वह कभी जुआ नहीं खेलेगा तो he will never play gamble. अब देखिए हमारा है इंट्रोगेटिव सेंटेंस। जब वाक्य हमारा क्या से शुरू होता है और हमारा जो आंसर है वो हाँ या ना या यस या नो में मिलता है, तब हम जो क्या हेल्पिंग वर्ब विल शैल सबसे पहले आएंगे। तो विल शैल हम सबसे पहले आएंगे, उसके बाद हम सब्जेक्ट लाएंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट, वाक्य के अंत में क्वेश्चन मार्क आएगा। अब देखिए इसको, क्या तुम दिल्ली जाओगे, तो will you go to Delhi, क्योंकि इसमें हम पूछ रहे हैं तो उत्तर क्या देगा, हाँ जाऊंगा या नहीं बोलेगा। क्या श्याम राधा के साथ नाचेगा, तो will Shyam dance with Radha. जब वाक्य के बीच में कोई क्वेश्चन वर्ड आता है, डब्ल्यू एच फैमिली का कोई शब्द आ जाता है, तो उस क्वेश्चन वर्ड को हम सबसे पहले लगाएंगे। सबसे पहले क्या लगाएंगे, क्वेश्चन वर्ड, उसके बाद विल शैल, फिर सब्जेक्ट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट और क्वेश्चन मार्क। जैसे वह कहाँ जाएगा, वेयर विल ही गो। तुम उसे क्यों पीटोगे, why will you beat him. If you like my channel, please like it and subscribe and press the bell icon so that you may get the notification of my all videos.